नमस्कार, आज फिर से संस्कृत की क्लास में आपका स्वागत है। आज हम कक्षा पंचमी का द्वितीय पाठ पढ़ेंगे, द्वितीय पाठ पढ़ेंगे, जिसका नाम है मित्र संभाषणम, यानी कि मित्र के साथ वार्तालाप, मित्र के साथ बातचीत करना। तो देखिए हम इस पाठ को पढ़ते हैं, अनुवाद करते हैं। राकेश है भवान कुत्र आसित है, यानी कि ये पूछ रहा है कि राकेश है यानी बीता हुआ कल। जैसे मैंने पहले बताया था कि स्व स्व यानी आने वाला कल होता है और है यानी बीता हुआ कल। तो ये बता रहा है कि राकेश है भवान कुत्र आसित है, कि राकेश कल आप कहाँ थे। तो ये हम दूसरे उसका उत्तर दे रहा है कि अहम अतुलस्य गृहे आस्म, यानी कि मैं अतुल के घर था। तत्र क विशेष आसित है, कि वहाँ क्या विशेष था, कौन विशेष था। तो अतुलस्य जन्मदिनोत्सव आसित है, कि अतुल का जन्मदिन का उत्सव था, यानी कि जन्मदिन था। तो तत्र के के छात्रा आसन है, कि वहाँ कौन कौन छात्र आए थे, कौन कौन बालक आए थे। तो तत्र योगेश सजीव विजय आनंद इत्यादि आसन है, कि वहाँ योगेश, सजीव, विजय, आनंद इत्यादि बालक आए थे, आदि थे। भवतः गृहतः के के गतवन्तः, तो आपके घर से कौन कौन गए थे। तो वयम सर्वे अपि गतवन्तः, कि हम सभी गए थे। तो कदा प्रत्यागतवन्तः, यानी कि गतवन्तः यानी कि जाना, और प्रत्यागतवन्तः यानी वापिस लौटना। तो कदा यानी कब, कदा प्रत्यागतवन्तः कब वापिस लौटे। तो रात्रो अष्टवादने की रात को आठ बजे, वादनम यानी होता है बजे। तो अब इसी प्रकार हम इस सारणी के द्वारा जानेंगे कि वर्तमान काल में और भूतकाल में में एक वचन और बहुवचन में प्रयोग होने वाले शब्द, जैसे अस्ति, अस्ति, अस्ति यानी है, अस्ति यानी क्या होता है, है, और संति यानी बहुवचन में उसी का अर्थ होता है है, यानी कि एक वचन में तो अस्ति का अर्थ अस्ति यानी कि एक वचन होता है, और संति यानी बहुवचन होता है। उसी प्रकार देखो भूतकाल में, भूतकाल में एक वचन होता है आसित, आसित यानी था, और आसन यानी था, थे, यानी कि बहुवचन में होता है। इसी का अर्थ भी आसन होता है वो बहुवचन में होता है। जैसे अस्ति यानी एक वचन, संति यानी बहुवचन, इन दोनों का अर्थ क्या है, है, और आसित यानी था और आसन यानी भी था, लेकिन ये एक आसित है वो एक वचन और बहुवचन यानी ये है आसन, दोनों का अर्थ क्या है, था। और इसी प्रकार वर्तमान काल में देखो अस्मि, अस्मि यानी हूँ, सम यानी भी हूँ, यानी कि ये तो अहम यानी कि एक वचन में होता है, और ये होता है वयम, जैसे मैं बालक हूँ और ये मैं बालक हूँ और हम सब बालक हैं। इस प्रकार ये होता है कि अहम यानी कि हूँ शब्द में यह होता है अस्मि का प्रयोग, और स्मय का प्रयोग होता है वयम में। तो दोनों का अर्थ होता है हूँ।
और उसकी उसकी, उसी प्रकार है कि भूतकाल में होता है आस्म यानी था, ये जैसे मैं बालक था, जैसे अभी इसमें है कि मैं बालक हूँ और इसमें क्या हो गया, मैं बालक था और हम सब बालक थे। इसी प्रकार जैसे अहम और वयम में इसका प्रयोग होता है आस्म और आस्म का। तो सत, अस्ति और संति यानी है, आसित और आस्म यानी था, थे, एक वचन और बहुवचन भूतकाल में होता है। और ये होता है अस्मि यानी अहम और वयम में अस्मि और स्म, यानी कि अस्मि एक वचन में वर्तमान काल और स्म है वो बहुवचन वर्तमान काल में होता है। ये अहम और वयम शब्दों के प्रयोग के साथ। उसी प्रकार भूतकाल में होता है आस्म यानी एक वचन और आस्म यानी बहुवचन, तो दोनों का अर्थ होता है था अहम में और वयम में, इसी प्रकार होता है। धन्यवाद।